Mukhtar Ansari है वो तो एक शैतानी लगे, कभी लोगों के मसीहा नहीं लगे। और ये बस हमेशा अपना पैसा बनाना चाहते थे, मुसलमानों को यूज करके अपना एक सपोर्ट लेना चाहते थे ताकि ये खून खराबा करे। और अब ये मुसलमान वोट को खींचने के लिए बोल रहे हैं कि इसका मर्डर हुआ और मुसलमानों को उकसा रहे यहाँ पे दंगा करने के लिए। लोगों के मन में इसके लिए प्यार होता है, तो आज लोग सड़कों पे होते, जहन्नम में इसका इंतजार हो रहा होगा और एक शैतान तो आग में ही जलेगा और इसका बुरा होगा वहां भी और बुरा हुआ भी। और ऊपर वाले ने इंसाफ किया खुद ही खुद, हमारी सरकार जो नहीं कर पाई वो ऊपर वाला अल्लाह ने कर दिया। फाइनली जो है रावण का अंत हो गया। कश्मीर तो अब स्मार्ट सिटी है, कश्मीर तो अब नया कश्मीर है। अब वो कश्मीर बना है जहां अब इंटरनेट बंद नहीं होता, जहां खून खराबा नहीं होता, जहां गोलीबारी नहीं होती। वहां अब शाम को जाओगे तो हर जगह जो लाइट्स वहां पे है, जब शाम को हमें जाता है तो ऐसा लगता है कि शायद हम दुबई में हैं। पहले घुटन होती थी, चलते थे शाम को, लेकिन आज वो प्यार मोहब्बत, जैसे वो सुबह सुबह ब्रीज आती है तो ऐसा लगता है कश्मीर में वही हवाएं चल रही है जो दिल को छू के इंसान को खुश रखती है।
नमस्कार, O News हिंदी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक कुमार। हमारे साथ कश्मीर के एक युवा हैं तौसीफ रसूल डार। इनसे हम जानते हैं जिस तरीके से Mukhtar Ansari को सुपुर्द खाक कर दिया गया, लेकिन इसके बाद वहां देखा जाता है सैकड़ों की संख्या में उनके जो चाहने वाले थे वो वहां उमड़ पड़े थे। एक तरफ कुछ लोगों का मानना है कि Mukhtar Ansari का जो मौत है उससे यूपी में अब आतंक का अंत हो गया, लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसा भी वर्ग है जिसका मानना है कहीं ना कहीं Mukhtar Ansari जो थे उनके मसीहा थे। आइए हम तौसीफ सर से जानते हैं ये किस तरीके से देख रहे हैं Mukhtar Ansari को। सर, O News हिंदी में बहुत बहुत स्वागत।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम सब जानते हैं, हमने इंडिया में बहुत सारे लोगों का नाम सुना है, उनकी स्टोरियाँ सुनी है, चाहे वो दाऊद इब्राहिम हो, चाहे वो आतंकवादी बुरहान वानी हो, चाहे वो यासीन मलिक हो, जिन्होंने वक्त वक्त पर आम लोगों का इस्तेसाल किया, आम लोगों को मारा, गुंडागर्दी की। और ऐसे हमने एक नाम सुना था बचपन से, ये कहते हैं ना कि वो गब्बर आए तो डराते थे बच्चों को, तो वैसे ही मुझे लगता है यूपी बिहार में एक नाम था पूर्वांचल में, वो था अंसारी। जैसे हम कहते हैं कि ये एक मसीहा तो बिल्कुल नहीं था, जो आम जनता की जान ले, जो एक गैंगस्टर हो, वो ना तो एक सच्चा मुसलमान हो सकता है, वो एक शैतान ही हो सकता है। तो मेरे लफ्जों में जितना मैंने इसके बारे में सुना है, पढ़ा है, देखा है और जांचा है, तो मुझे जो Mukhtar Ansari है वो तो एक शैतानी लगे, कभी लोगों के मसीहा नहीं लगे। मुझे लगता है मसीहा बोलना, शायद जो लोग इस धरती पे मसीहा आए हैं तो उनका वो क्या होता है, उनकी बेइज्जती होती है इस नाम से बोलने में। देखो, वो एक गैंगस्टर थे शुरू में, तो जैसे उसके बाद उन्होंने एक बीजेपी एमएलए का खून किया, कत्ल किया, उसके बाद जो उसमें की विटनेस थे उसका कत्ल किया। ये बेसिकली पूर्वांचल में जो इनके भाई थे वो एक एमएलए थे, ये बस एक वो पैसा जो 100 करोड़, 150 करोड़, 200 करोड़ की बात थी वहाँ कंट्रैक्ट, उस कंट्रैक्ट में को कंपटीशन में लिया इन दो, दो दलों ने, तो उसी पे एक गैंगस्टर बने। और ये बस हमेशा अपना पैसा बनाना चाहते थे, मुसलमानों को यूज करके अपना एक सपोर्ट लेना चाहते थे ताकि ये खून खराबा करे, लोगों को मारे और लोगों को भटकाए, चाहे वो Hindu हो मुसलमान हो, बोले कि मैं मुसलमानों का मसीहा हूँ, मैं मुसलमानों का रक्षक हूँ, हम हिंदुओं के खिलाफ जहाद लड़ रहे हैं, लेकिन वो अंदर ही अंदर अपना पैसा बना रहे थे और आम लोगों का बुरा कर रहे थे।
तो आपका कहना है कहीं ना कहीं मुसलमानों को बस वर्गलाते थे ये लोग वो उनका वोट लेने के लिए। लेकिन एक अब माना जा रहा है लोकसभा चुनाव सामने है और उनका इस तरीके से निधन होना कहीं ना कहीं कुछ सहानुभूति वोट दे जाएगा उन।
मुझे लगता है कि हमारे जो यहाँ के जुडिशल सिस्टम है, हमेशा इंसाफ में बहुत देरी लगती है। आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट्स में या लोकल कोर्ट्स में कितने केसेस पेंडिंग है। शायद अब ऊपर वाले ने खुद ही इस केस का इंसाफ कर दिया। हमारी सरकार बहुत टाइम लगा रही थी कि जिस तरह इन्होंने कांड किए, लोगों का बुरा किया, कत्ल किया, आम लोगों की हत्या की, तो लेकिन शायद ये सरकार ढीली लग रही थी, क्या पता वो अपने वोट बैंक के लिए डर रही थी कहीं ना कहीं हम मुसलमानों को खो न दे, लेकिन ऊपर वाले ने उन जो निहत्थे मारे गए उनके हक में फैसला किया। और ये पहली बार नहीं हुआ, इसको 2018 में भी एक हार्ट अटैक आया था और अब भी जो है कल परसों इसको हार्ट अटैक आया और मर गए। इसका तो ये नहीं जो लोग बोलते हैं तो वहाँ भी जहन्नम में इसका इंतज़ार हो रहा होगा और एक शैतान तो आग में ही जलेगा और इसका बुरा होगा वहाँ भी और बुरा हुआ भी। और ऊपर वाले ने इंसाफ किया खुद ही खुद कि इसकी इसको हमारी सरकार जो नहीं कर पाई वो ऊपर वाला अल्लाह ने कर दिया।
लेकिन इनके जो समर्थक है उसकी तरफ से ये बातें बताई जा रही है कि इन्हें इनको जो है जहर दिया गया है। इनके बेटे की तरफ से भी आरोप लगाया गया कि बहुत टाइम से धीमा जहर दिया जा रहा था। बहुत सारे इनके समर्थकों का मानना है कि जहर देकर मारा गया, ये कोई नेचुरल मौत नहीं है।
बीएसपी वालों ने इस पे बोला कि नहीं ये मर्डर है, इसको जहर दिया गया, इसको एक वो स्लो पॉइजन, साइलेंट पॉइजन दिया गया। लेकिन रेगुलरली जो हम देख रहे हैं कि इसको पहले भी हॉस्पिटल लिया गया, फिर इसको वहाँ से छुट्टी दी गई और उसके बाद इसको फिर से एक और बार जब ये पेन इसने बोला कि मुझे ऐसे इसने कंप्लेंट की, तो उसके बाद फौरी तौर पर जो है इसको हॉस्पिटल लिया गया। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और इसके अलावा भी जो है सरकार ने एक जुडिशल प्रोब का ऐलान किया और इसमें कोर्ट ने भी डायरेक्शन की कि इसकी रिपोर्ट सबमिट की जाए तो देखा जाएगा। इसका पोस्टमार्टम भी हुआ तो वहाँ से भी पता चलेगा। इस बात को हम सपोर्ट करते हैं कि फाइनली जो है रावण का अंत हो गया।
एक इंसाफ हुआ, रावण का अंत हो गया, ये आप कह रहे हैं। लेकिन एक तरफ देखा जा रहा है जो विपक्षी पार्टियां हैं वो आंसू बहा रहे हैं इसके मौत पे। तो अगर एक दुर्दांत अपराधी की नेचुरल मौत हो जाती है उस पे आंसू बहाना कितना जायज?
अगर वैसे लोग आंसू डालते हैं, लोगों के मन में इसके लिए प्यार होता है, इसने लोगों के लिए कुछ कर्म किए होते हैं, उनकी आवाज़ बना होता, तो आज लोग सड़कों पे होते। दस लोग, पंद्रह लोग, बीस लोग, वो तो पैसों पे भी आते हैं, वो तो राजनीतिक आइडियोलॉजी लेके भी आते हैं। दस बसपा के वर्कर आएंगे, दस समाजवादी पार्टी के वर्कर आएंगे, दस कांग्रेस के आएंगे, तो दस तीस तो वहाँ जमा होंगे, तो एक बैरिकेड लगाना पड़ा। लेकिन पूरा यूपी तो खुशी मना रहा है, इसी होली के साथ एक और होली हो गई।
एक और होली हो गई और कहीं ना कहीं उस परिवार की भी होली हो गई जो परिवार जब से कृष्णानंद राय की हत्या हुई 2015।
में, तब से 19 सालों से वो परिवार होली नहीं मना रहा था। अब इनकी मौत, Mukhtar Ansari की मौत के बाद उनका परिवार काशी विश्वनाथ जाता है। आतिशबाजी गाजीपुर में सुनने में आता है, उस रात आतिशबाजी होती है, उस परिवार को इंसाफ मिला। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी है, समाजवादी पार्टी और बिहार में आरजेडी पार्टी है, जांच का मांग उठा रहे हैं। उनकी तरफ से कहा जा रहा है इस हत्या का ये जांच होना चाहिए, हत्या कराया गया है। तो इन पार्टियों का इनके प्रति इतना हमदर्दी क्यों, जबकि कृष्णानंद राय के परिवार के खिलाफ इन्होंने तब हमदर्दी नहीं जताई?
जो मैटर ऑफ प्रोब है वो तो एक इंसान का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, लीगल राइट है, तो वो उसकी मांग कर सकते हैं। और इससे पहले ही सरकार ने इस बात का तो बोला ही है कि कोर्ट ने बोला या सरकार ने बोला कि इस पे रिपोर्ट आप सबमिट कर लीजिए, जेल अथॉरिटीज़ को बोला। तो इसके अलावा पोस्टमार्टम भी हुआ है, उसके अलावा इसको सुपर्द खाक जब किया तो उसके घर वालों को एज पर जो लीगल राइट है, लीगल लॉ है, तो उसके हिसाब से इसको अपने फैमिली को दिया गया। देखो विपक्ष तो करेगी करेगी, इनको पता है कि मोदी जी का बोकाल चल रहा है हर जगह, योगी जी का बोकाल चल रहा है, ये लोग मोदी मोदी हर जगह कर रहे हैं, लोग मोदी को मानते हैं, तो इनकी कोई विजिबिलिटी नहीं है। अब ये इन्होंने एज अ मुस्लिम मैं भी बोलूँगा कि इन्होंने मुसलमान को हमेशा एक सेकंड क्लास सिटीजन बनाया, हमेशा बोला यार इसको रिजर्वेशन दो, सेकंड क्लास सिटीजन है, माइनॉरिटी है। हम तो कहते हैं इस देश का संविधान कहता है कि हर एक बराबर है, चाहे वो Hindu हो, मुसलमान हो, पारसी हो, क्रिश्चियन हो। तो ये लोग हमें वो बंटवारा करना चाहते हैं ताकि ये उसका फ़ायदा लेकर आगे चुनाव में एक फाइट दे सके और चुनाव जीत सके। लेकिन मुझे लगता है अब लोगों की विजुअल एक्विटी है वो बहुत शार्प हो गई है। लोग बेवकूफ़ नहीं है कि जो इनकी बातों में आए, लोग पढ़े लिखे हैं, जानते हैं और इस कहानी को सुने हैं और उनको पूरा आश्वासन है इस सरकार पे। और मुझे लगता है कि इनकी ये ये जो है फुकियाबाजी है और लोग इस झांसे में आएंगे नहीं और हम जुडिशल प्रोब का वेट करेंगे। और मुझे लगता है कि जो प्रोब होगा वो देखा जाएगा क्या आएगा, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल सरकार क्यों मारेगी उसको।
आप कश्मीरी मुसलमान हैं, आप दिल्ली, यूपी, लखनऊ सब जगह आप घूम रहे हैं, सब जगह देख रहे हैं, क्या इस वक्त वाकई Mukhtar Ansari की मौत के बाद जो मुसलमान है वो वाकई नाराज है केंद्र सरकार के खिलाफ कि इन्होंने मार दिया, या वाकई मुसलमान खुश है आज के डेट?
देखो मुसलमान तो हमेशा खुश है, जब भी बुराई का अंत हुआ तो मुसलमान खुश हुआ। अब मुसलमान को क्या किया जाता है, कुछ लोग आते हैं दस लोगों को पैसा देके, दस लोगों को राजनीति का लालच देके बोलते हैं कि आप एक प्रोपेगेंडा खड़ा करो, तो उस दस लोग चंद लोग बोलेंगे नहीं अंसारी तो देवता थे, अंसारी तो मसीहा थे, तो उससे वो मसीहा नहीं बन सकते। आम लोग क्या बोलते हैं, जब आप किसी आम लोगों के पास जाएंगे तो बोलेंगे Mukhtar Ansari, बोलेगा गैंगस्टर था, बोलेंगे कि उसने कांड किए, उसने बहुत पैसा बनाया। अब उसकी एक जांच हुई, अब उसके खिलाफ एक्शन हुआ ताकि जो पीड़ित थे उनको इंसाफ मिले। तो आज लोग जो है ये बोलते हैं कि ये इन्होंने गलत किया। क्यों किया गलत भाई? अगर उसने जो भी क्रिमिनल है, जो भी कोई अगर सपोज मुझे कोई कुछ करता है तो मुझे भी इंसाफ मिलना चाहिए। जब मुसलमानों को कुछ होता, शाहीन बाग में जब प्रोटेस्ट हुए सीएए, उस टाइम इन्होंने बोला यार मुसलमानों को यार ये हो रहा है यहाँ पे प्रॉब्लम, आप इनको निकालो जा रहे हैं, बोला कि इनको इंसाफ नहीं मिल रहा। वहाँ पे तो बात नहीं की। जहाँ हिंदुओं को मारा जाता, चाहे वो पा, पालघर के जो पंडित थे वहाँ साधु थे उनको मारा, तब बोलते यार मार डालो। अब यहाँ जब अंसारी को जो एक क्रिमिनल थे, वो बेचारे तो क्रिमिनल थे नहीं, वो बेचारे तो अपना काम चला रहे थे, अपना मजहब की प्रोपागेशन कर रहे थे, जैसे हमारे मौलाना साहिब कर रहे हैं। तो अब जब यहाँ पे बुराई का अंत हो रहा है और अब ये मुसलमान वोट को खींचने के लिए बोल रहे हैं कि इसका मर्डर हुआ और मुसलमानों को उकसा रहे हैं यहाँ पे दंगा करने के लिए, मुझे लगता है कि इसमें सुप्रीम कोर्ट को सो मोटू कॉग्निजेंस लेना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन को उनको कीन रहना चाहिए कि ऐसे जो शर पसंद अनासिर है इनको रोकना चाहिए और इनको बिल्कुल ही एज पर लॉ इनको जो ये स्टेट एनिमिटी फैला रहे हैं इन चीज़ों के साथ जिनसे दंगे हो सकते हैं, इनको बिल्कुल लॉकअप में डालना चाहिए।
अच्छा, योगी राज में यूपी की कानून व्यवस्था अब आप कैसे देख रहे हैं? पहले से ज़्यादा बेहतर हुई है या ख़राब हुई है? क्योंकि जिस तरीके से एक एक करके जितने बड़े बड़े अपराधी थे कोई ठिकाने लगा दिए गए तो कोई बताया गया कि गाड़ी पलट गई, किसी की नेचुरल मौत हो गई। क्या कानून व्यवस्था यूपी का पहले से अब ज़्यादा बेहतर दिखाई दे रहा है?
ये तो फैक्ट है, इस चीज़ को कोई डिनाई नहीं कर सकता। और यहाँ पे मुझे याद आई एक और बात, जब विकास दुबे मारा गया इनकाउंटर में तो इन्होंने तब भी बोला कि ऐसा है, आज अंसारी हुआ तो यहाँ पे जो भी गैंगस्टर है, चाहे वो मर रहा है इनकाउंटर में, चाहे उसकी जेल में हार्ट अटैक आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि कानून किसी एक रिलीजन को फोकस नहीं कर रहा। विकास दुबे तो Hindu था, इसको छोड़ भी सकती थी, तो उसका इनकाउंटर नहीं करती उसको।
कहा गया अतीक अहमद को भी मरवाया गया।
कहा वो तो देखो उसने लोगों का बुरा किया तो उसका तो शूट हुआ, तो उसमें उसको तो ऑलरेडी प्रोटेक्शन कितनी थी, तो हो गया सिक्योरिटी लेप्स हो गया, किसी दुश्मन ने उसको मार दिया क्योंकि उसने दुश्मनी उठाई थी, दुश्मनी नहीं उठाते तो घर में सुख चैन से परिवार के साथ होते। जब से योगी हुकूमत आई यूपी में तो बहुत सारा सुधार आया। पहले तो बहुत रेप होते थे, पहले बहुत गुंडागर्दी होती थी, चाहे वो बिजनौर में मोस्टली तो बिजनौर साइड से आती थी, पूर्वांचल साइड से आती थी, रोज़ किसी ना किसी की हत्या होती थी, कम्युनल राइट्स ज़्यादा होती है। देखो अब ये बोलना कि मुसलमान मुसलमान मुसलमान, तो फिर यूपी में तो बहुत सारे मुसलमान हैं।
देश में सबसे ज़्यादा मुसलमान यूपी में ही शायद है, अगर मैं गलत नहीं हूँ।
देखो अब जाओ कि मैं लास्ट टाइम था सरनाथ वाराणसी, तो वहाँ पे मैंने देखा वहाँ पे भी बहुत मुसलमान है और उनसे मिला, वो बड़े खुश है, बहुत अमन पसंद लोग हैं, आपस में भाईचारा है। अब ये लोग उस भाईचारे को ख़त्म करना चाहते हैं, इंडिया की यूनिटी को ख़त्म करना चाहते हैं। हमारी माँ जो भारत है, इसमें बहुत सारे गुलाब है अलग अलग किस्म के, उनकी अलग अलग महक है और ये इस बाग को है उजाड़ना चाहते हैं। लेकिन जो मुसलमान है, जो मुसलमान युवा है, मुसलमान लोग हैं, हमारे Hindu भाई है, क्रिश्चियन भाई है, तो हम सब अब जाग चुके हैं, हम उन बातों में नहीं आएंगे और इन गुल इस बाग को हम वीरान होने नहीं देंगे।
एक तरफ असदुद्दीन ओवैसी भी है, वो भी बड़ा आरोप लगा रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि अब मुसलमानों का वोट पाने के लिए ही सही, वो भी आरोप लगा रहे हैं कि जांच होना चाहिए, साजिश तो नहीं है। तो ओवैसी को आप कैसे देख रहे हैं उनके इस स्टेटमेंट?
वो तो भाई साहब उसको मुझे लगता है कि वो ऐसी पॉलिटिक्स चला रहे हैं, वहाँ से सेक्युलर सेक्युलरिज्म की बात कर रहे हैं, लेकिन उसकी पार्टी का बेसिक नाम ही मुसलमान से शुरू होता है और वो हमेशा मुसलमान की राजनीति करता है। देखो, अगर वो माइनॉरिटी की करे तो क्रिश्चियन की भी बात करे, Hindu की भी बात करे, सिख की भी बात करे, तो वो बस वहीं उस, उसका एम ही है कि मैं एक मुसलमानों का एक बहुत बड़ा लीडर बनूं, तो उसके लिए कर रहे हैं, उसको बनने दो। अगर वो बन जाता है इनसे।
क्या उनके साथ वाकई मुसलमान दिख रहा है आपको? है
उनकी देखो ओवरऑल इंडिया में कितनी स्ट्रेंथ है पार्टी की, दो सीट या तीन सीट जीतने से कोई बड़ा लीडर मुसलमानों को रिप्रेजेंट नहीं करता है। मुसलमान बहुत जगह इस भारत में तो सेकंड नंबर पे मुसलमान ही है, तो इतने सारे नेता है मुसलमान, मुसलमान एरिया में आप देखो बहुत सारे Hindu नेता भी है, तो अगर वो मुसलमानों के लीडर बनते तो शायद उसको दो या तीन सीटें नहीं होती, तो उसका भी एक रोल होता। बीस करोड़ मुसलमानों में उसकी कम से कम पचास सौ सीटें होती पार्लियामेंट की या स्टेट असेंबलीज में सीटें होती, तो बिल्कुल नहीं है। अब वो खुद ही मतलब वो कहता है कि आ, किसी का मालिक खुद ही बन रहा है, तो उसमें हम क्या करें, उसकी जुबान है, तो अब जुबान में तो हड्डी है नहीं, तो उसको मजा आ रहा है बोलने में।
अच्छा, आज आप कश्मीर से एक अलग से सवाल मैं पूछना चाहता हूँ हटके कश्मीर से रिलेटेड। आज की डेट में कश्मीर का जो हालात है क्या है? बहुत टाइम टीवी पे हमने देखा है कभी कर्फ्यू लगता था, इंटरनेट बंद होता था, आज एक्चुअल में कश्मीर का ये हालात इस वक्त क्या है?
कश्मीर तो अब स्मार्ट सिटी है, कश्मीर तो अब नया कश्मीर है। अब वो कश्मीर बना है जहां अब इंटरनेट बंद नहीं होता, जहां खून खराबा नहीं होता, जहां गोलीबारी नहीं होती। वहां अब शाम को जाओगे तो हर जगह जो लाइट्स वहां पे है, जब शाम को हमें जाता है तो ऐसा लगता है कि शायद हम दुबई में हैं। आप देखो कि जहलिम फ्रंट जो बना, पूरा मतलब जो आर्किटेक्चर है वो पूरा दुबई जैसा फील हो रहा अब कश्मीर में। एक पहले घुटन होती थी, चलते थे शाम को, लेकिन आज वो प्यार मोहब्बत, जैसे वो सुबह सुबह ब्रीज आती है तो ऐसा लगता है कश्मीर में वही हवाएं चल रही है जो दिल को छू के इंसान को खुश रखती है, वो संतुलन।
सबसे ज़्यादा वहाँ सुरक्षा का प्रॉब्लम था, क्या सुरक्षा व्यवस्था पहले से अब काफ़ी बेहतर हुई है, चुस्त दुरुस्त है?
अब अमित शाह जी खुद ही बोले कल कि हम अब सफ़ा हटा रहे हैं, जो ये लोग ठोके थे वहाँ, जो पोटा आपके उमर अब्दुल्ला लाए थे, जो आपके बहुत सारे यूएपीए लगे, जो आपके आर्म्ड फोर्सेस को बढ़ाया गया, armed forces special powers act था वहाँ। ये सरकार गृह मंत्रालय इस नतीजे पे आया, ये बात फोकस में लिया कि अब वहाँ से हम अफसपा हटा रहे हैं, तो ये खुद ही एक इंडिकेशन देता है कि वहाँ के हालात कैसे सुधर गए, कितने सुधर गए। अब 2019 में आप देखो एक साल नेट बंद रहा, 2010 में देखो कितना खून खराबा हुआ, आप 2016 में जब मुफ्ती, महबूबा मुफ्ती थी तो इंटरनेट बंद रहा, खून खराबा हुआ, लेकिन जब से धारा 370 और 35 से हटी, आप खुद ही देखिए कि वहाँ की कैसी खुशहाली आए।
कश्मीरियों ने स्वागत किया इसका, ये जब हटा
स्वागत किया, तब भी इन्होंने बोला था, महबूबा मुफ्ती थी या अपोजिशन थी वहाँ पे, उन्होंने बोला था कि जब धारा 370 को कोई हाथ लगाएगा तो गोली ग्रेनेड बारूद फटेंगे, लेकिन वहाँ तो मक्खी भी नहीं मरी। फिर ये परेशान हो गया, ऐसा कैसा हो गया? तो फिर मोदी जी ने बोला कि ये मोदी की गारंटी थी, और मोदी की गारंटी मतलब गारंटी की गारंटी।
कश्मीर का युवा आज की डेट में किधर जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, क्या कर रहा है?
कश्मीर का युवा आप देखिए मोस्टली अब मेन स्ट्रीम में जा रहा। पहले तो इनको इंडोक्ट्रिनेट किया जाता था कि आप मिलिटेंट बनो, इनको कह रहा था कि आप अलगावादी सियासत करो, वो अपने बच्चों को तो विदेश भेज रहे थे पढ़ने के लिए, उनके बच्चे तो डॉक्टर इंजीनियर बन रहे थे, लेकिन इसके हाथ में पत्थर रख रहे थे। लेकिन अब ये डिफरेंट स्कीम्स है, चाहे वो उड़ान हो, चाहे वो प्रधानमंत्री स्किल कौशल योजना हो, अब विश्वकर्मा जो हमारे वहाँ है उनको लोन देना और उनको अपलिफ्ट करना हो, या और बहुत सारी स्कीमें हो, अब प्रधानमंत्री स्कॉलरशिप स्कीम हो, तो उसके तहत अब देखिए कि मोस्टली अब कश्मीरी बच्चे आपको चंडीगढ़ में दिखेंगे, आपको दिल्ली में दिखेंगे, आपको उत्तर प्रदेश में दिखेंगे, साउथ ऑफ इंडिया में दिखेंगे, हर जगह दिखेंगे। अब वो पढ़ने की तरफ ध्यान दे रहे हैं, अब वो देश में इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस को क्रैक करने की उसमें लगे हुए हैं, अब वो एक अच्छे राजनेता बनने में लगे हुए हैं। और मोस्टली मैं देखा 2019 के बाद जो एक चेंज आई कि अब बच्चे बच्चे में वो एक जो ईगरनेस है, वो जोश आया है कि मैं राजनीति करूं और जो आज तक हमारा इस्तेसाल इन पार्टियों ने किया है उसका मैं जवाब दूं और कश्मीर को सच्ची में एक नया कश्मीर बना।